Welcome to Elite Study YouTube channel dear students. सामान्य ज्ञान टू द पॉइंट सीरीज में आज हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं हिमाचली नायक डॉक्टर यशवंत सिंह परमार के बारे में। आप लोग जानते ही होंगे कि हिमाचल प्रदेश के निर्माता के नाम भी डॉक्टर यशवंत सिंह परमार को ही जाना जाता है। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। वर्ष 1906 में जन्मे स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर यशवंत सिंह परमार ने सिरमौर के एक छोटे से गांव चनालग में जन्म हुआ था। देखिए 1906 ईस्वी में यदि बात करें तो डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जी का जन्म हुआ था जिला सिरमौर में। अब यहाँ पे ये पूछा, छोटे एग्जाम में पूछा जाएगा जिला कौन सा था, यदि कोई बड़े एग्जाम में बैठेंगे थोड़ा डीप प्रश्न आता तो उसमें पूछा जाता है कि उनके गांव का नाम क्या था। तो आपने उनके गांव का नाम याद रखना है, चनालग गांव पड़ता है सिरमौर में। किससे रिलेटेड है ये? डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जी का क्या है, पैतृक गाँव है। सिरमौर की रियासत में 11 साल तक सब जज और मजिस्ट्रेट रहे। न्यायाधीश के रूप में उन्नीस सौ सैंतीस से 1941 तक सेवाएं दी। कि बहुत से एग्जामों में प्रश्न इस तरह से पूछा गया था कि डॉक्टर यशवंत सिंह परमार राजनीति में आने से पहले किस पद पर कार्यरत थे। तो I think आपको इसका उत्तर मिल गया है कि ये क्या थे, न्यायाधीश थे। कहाँ के न्यायाधीश थे? सिरमौर की रियासत के न्यायाधीश के पद पर कार्यरत थे। <clears throat> डॉक्टर यशवंत सिंह परमार के प्रयासों से ही 15 अप्रैल 1948 को 30 छोटी बड़ी रियासतों का विलय हो, हो सका। फिर जाकर हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया। 25 जनवरी 1971 को इस प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया मिला। देखिए यहाँ पे एक बात को और समझ लेते हैं कि जब हिमाचल प्रदेश के में 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश का निर्माण हुआ था तो इसके पीछे की जो लंबी संघर्ष की यात्रा थी उसके लिए डॉक्टर यशवंत सिंह परमार ने काफ़ी संघर्ष किया था। तो उस टाइम देखिए 30, कुछ बुक्स में आपको 30 मिलेगा, कुछ में 31 मिलेगा, तो इसको देख लीजिएगा। तो 30 रियासतें मान के चलते 30 रियासतों का विलय किया गया, जिन्हें 4 जिलों में विभाजित कर दिया गया था। और इसी लड़ाई को आगे लड़ते हुए डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जी ने 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को भारत का 18वें राज्य का दर्जा दिलाया था। डॉक्टर यशवंत सिंह परमार वर्ष उन्नीस सौ उनचास से 1956 तक हिमाचल के मुख्यमंत्री रहे। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में सांसद तथा जुलाई 1963 से 24 जनवरी 1977 तक हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के पद पर रहे। यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स एक चीज़ और नोट कीजिएगा, आपको आगे मैं प्रश्न बताऊंगा कि तिथि भी बताऊंगा कि डॉक्टर यशवंत सिंह परमार हिमाचल प्रदेश के प्रथम बार मुख्यमंत्री कब बने थे। तो आपने याद रखना है उन्नीस सौ उनचास से छप्पन तक, इसकी तिथि को और भी क्लियर करेंगे हम लोग आगे। जब आपसे पूछ लिया जाए कि सांसद कब बने तो आपका उत्तर होगा उन्नीस सौ सत्तावन में सांसद भी बने थे। उसके बाद पुनः हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, उन्नीस सौ तिरसठ से सतहत्तर के बीच में भी हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के पद पर कार्यरत रहे।
मुख्यमंत्री बनने से पहले उन्हें उन्नीस सौ सत्तावन को सांसद बनने का भी मौका मिला। 2 मई उन्नीस सौ इक्यासी को डॉक्टर परमार, डॉक्टर यशवंत सिंह परमार का देहांत हो गया था। 1906 में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ इक्यासी में इनका देहांत हो गया था। इस बरस हिमाचल के पहले मुख्यमंत्री का एक सौ बारहवां जयंती समारोह मनाया गया। देखिए <clears throat> हिमाचल प्रदेश में इनकी जयंती का इस पर कौन सा था, एक सौ बारहवां समारोह बनाया गया। डॉक्टर यशवंत सिंह परमार ने polyandry in the Himalayas, Himalayas polyandry its shape and status, देखिए इन्होंने बुक लिखी है, आ, इस काफ़ी फेमस बुक है, बहुत से एग्जाम में प्रश्न पूछा भी गया है कि जो किताब है polyandry in the Himalayas, Himalayan polyandry its shape and status, इस बुक के लेखक कौन है, डॉक्टर यशवंत सिंह परमार है। हिमाचल प्रदेश केस फॉर स्टेटहुड, ये भी इनकी बुक है, इनके द्वारा लिखी गई है। और Himachal Pradesh area and languages नामक शोध आधारित पुस्तकें भी डॉक्टर यशवंत सिंह परमार द्वारा लिखी गई है। <clears throat> आगे देखिए कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न है। हिमाचल प्रदेश का संस्थापक किसे माना जाता है? सिंपल सा प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश का संस्थापक किसे माना जाता है? डॉक्टर यशवंत सिंह परमार। हिमाचल प्रदेश के निर्माता के नाम से भी डॉक्टर यशवंत सिंह परमार को ही जाना जाता है। हिमाचल निर्माता डॉक्टर यशवंत सिंह परमार पहली बार हिमाचल के मुख्यमंत्री कब बने थे? तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम बार डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जी मुख्यमंत्री बने थे 24 मार्च उन्नीस सौ बावन को। इस तिथि को अच्छे से याद कर लें, जो क्लर्क के विद्यार्थी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। 24 मार्च उन्नीस सौ बावन को क्या हुआ था? हिमाचल निर्माता डॉक्टर यशवंत सिंह परमार पहली बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे। Doctor Yashwant Singh Parmar university of horticulture and forestry Himachal Pradesh में कहां पर स्थित है? तो इसका उत्तर होगा जिला सोलन में। और कब इसको स्थापित किया था ये पूछ लिया जाए तो आपने वर्ष उन्नीस सौ पचासी याद रखना है। वर्ष उन्नीस सौ पचासी में हिमाचल प्रदेश के सोलन जिला में doctor Yashwant Singh Parmar horticulture and forestry university को स्थापित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ पचासी से संबंधित आपको एक और सूचना दे देता हूं। वर्ष उन्नीस सौ पचासी को युवा वर्ष के रूप में भी बनाया गया था। Doctor Yashwant Singh Parmar theosophical society Dehradun के सदस्य कब बने थे? तो ये बने थे वर्ष 1969 में। डॉक्टर यशवंत सिंह परमार हिमाचल पहाड़ी राज्य परिषद के अध्यक्ष कब बने थे? उन्नीस सौ छियालीस और सैंतालीस के बीच में। डॉक्टर परमार ने अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की सदस्यता कब ग्रहण की थी? तो उन्होंने अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की सदस्यता वर्ष 1948 में ग्रहण की थी। उन्नीस सौ बावन में हिमाचल के पहले विधानसभा चुनाव में डॉक्टर यशवंत सिंह परमार किस विधानसभा सीट से चुनकर आए थे? तो उस सीट का नाम था रेणुका। हिमाचल के गठन के संबंध में डॉक्टर यशवंत सिंह परमार ने वर्ष उन्नीस सौ चौवन में राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष को एक पत्र लिखा था। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष उस समय कौन थे? बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो उस टाइम जो राज्य पुनर्गठन आयोग बना था उसके अध्यक्ष थे फजल अली।
डॉक्टर यशवंत सिंह परमार हिमाचल की ओर से लोकसभा सदस्य चुने गए, परंतु दो वर्ष बाद उन्हें यह पद क्यों छोड़ना पड़ा? देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में इस प्रश्न को भी रखिएगा। <coughs> डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जब लोकसभा के सदस्य बने तो उन्हें लोकसभा का पद क्यों छोड़ना पड़ा दो वर्ष के बाद ही? क्योंकि उन्होंने सिरमौर के ग्रामीण क्षेत्र में निर्वाचन के समय अवकाश पर आए सैन्य अधिकारी की सेवाओं का पोलिंग एजेंट के रूप में उपयोग किया था। 1970 में परमार द्वारा मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने पर किस प्रसिद्ध समाचार पत्र ने उनके कार्यकाल को प्रतिष्ठित शासनकाल की संज्ञा दी थी? तो इस समाचार पत्र का नाम था Indian Express. Dear students, doctor Yashwant Singh Parmar विशेषांक में बस इतना ही। आप लोग हमारी सितंबर महीने की मैगजीन हार्ड कॉपी में भी उपलब्ध हो चुकी है, तो आप इसको भी परचेस कर सकते हैं। ये मिलेगी आपको शून्य फाउंडेशन पे। कंटेंट्स इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण कंटेंट्स डाले गए हैं, जिसमें हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर्स है, डॉक्टर यशवंत सिंह परमार विशेषांक है, गिरिराज समाचार पत्र का सारांश है, सिंगल लाइनर प्रश्न डाले गए हैं, उसके साथ में मेन एग्जाम का एक विजन दिखाया गया है, राइटिंग टिप्स, उसमें किस तरह से आपने अपने क्वेश्चन का आंसर देना होता है, वो सब कुछ वहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा आपको इस मैगजीन में मिलेंगे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स, अटल बिहारी वाजपेयी विशेषांक भी इसमें डाला गया है, एशियन गेम्स विशेषांक का जिसमें हिमाचल के खिलाड़ियों के कौन कितने खिलाड़ी गए थे, किस गेम में क्या क्या पार्टिसिपेट है, ये भी पूरा कवर किया गया है। मोदी सरकार की महत्वपूर्ण योजनाओं को इस मैगजीन में लाया गया है। इसके अलावा आपको मिलेगा इसमें the gist of NCERT polity, history and geography. इसके अलावा भी इसमें बहुत सारी चीजें आप लोग इस हमारे एक बार जरूर इसको ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा जो पिछले महीने का इसका एडिशन था हमारी हिम प्रगति हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर्स का, ये भी ऑनलाइन आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी में उपलब्ध है। इसके अलावा छः महीने का हमारा एक अर्धवार्षिकी विशेषांक जो भी आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी में शून्य फाउंडेशन डॉट कॉम पर उपलब्ध है। इसके अलावा मेरे वर्ष 2016 और 17 के 35 लेखों का संग्रह बदल रहा है मेरा देश तथा प्रदेश भी आपको Elite Study dot com website पर सॉफ्ट कॉपी में उपलब्ध है। जरूर आप लोग हमारी अध्ययन सामग्री को भी एक बार ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक भी हमें जरूर भेजिएगा। Keep watching Elite Study YouTube channels. Thank you very much.